आज की क्लास में हम क्लास सिक्स का बसंत बुक का chapter 3 nadan dost का प्रश्न उत्तर करेंगे। इससे पहले हम इस पाठ को अच्छी तरह से समझ चुके हैं। अगर आप लोगों ने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसे आप वहां से जाकर देख सकते हैं। यह कहानी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है। नाम है nadan dost. इसमें हमने देखा कि किस तरह से बच्चों की नादानी के कारण चिड़िया अपने अंडों को अपने से दूर कर देती है। तो चलिए अब हम इस पाठ के प्रश्नों को देखते हैं और इसके उत्तर कैसे करें समझते हैं। पहला प्रश्न है, अंडों के बारे में केशव और श्यामा के मन में किस तरह के सवाल उठते थे? वे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली क्यों दे दिया करते थे? तो इसका उत्तर होगा, केशव और श्यामा के मन में अंडों को देखकर अनेक प्रश्न उठते थे कि अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, उनमें से बच्चे किस तरह आएंगे, उनके पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा है, क्योंकि वे अंडों के बारे में सब जानना चाहते थे। लेकिन उनके सवालों के जवाब देने के लिए अम्मा और बाबूजी के पास समय नहीं था, इसलिए दोनों आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे दिया करते थे। अगला प्रश्न है, केशव ने श्यामा से चिथड़े, टोकरी और दाना पानी मंगाकर कार्निश पर क्यों रखे थे? तो इसका उत्तर होगा, केशव और श्यामा ने सोचा कि अंडों से बच्चे निकल आए होंगे। उन्हें ये लगा कि बच्चों को भूख, प्यास और धूप लगती होगी, इसलिए चिड़िया के बच्चों को धूप से बचाने के लिए केशव ने श्यामा से टोकरी मंगाई और चिथड़ों से उनके लिए गद्दी बनाई और बच्चों की भूख प्यास मिटाने के लिए दाना और पानी लाकर वहाँ रखा। अगला प्रश्न है, केशव और श्यामा ने चिड़िया के अंडों की रक्षा की या नादानी? तो इसका उत्तर होगा, केशव और श्यामा ने तो उन अंडों की रक्षा करनी चाहिए, लेकिन उनसे नादानी हो गई। उन्हें नहीं मालूम था कि यदि वे अंडों को छू लेंगे तो चिड़िया उन्हें छोड़ देगी। दोनों बच्चों ने अंडों की रक्षा करने के प्रयास में उन्हें छू दिया और वे गंदा हो गए, इसलिए चिड़िया ने अंडों को नीचे गिरा दिया। वास्तव में तो वे उन अंडों की रक्षा करना चाहते थे, लेकिन नादानी में उनकी हत्या हो गई।
अब अगला प्रश्न है, केशव और श्यामा ने अंडों के बारे में क्या-क्या अनुमान लगाए? यदि उस जगह तुम होते तो क्या अनुमान लगाते और क्या करते? तो इसका उत्तर होगा, केशव और श्यामा ने यह अनुमान लगाया कि अंडों को तिनकों पर परेशानी होती होगी और उन्हें वहाँ धूप भी लगती होगी। उन्हें, उन्होंने सोचा कि चिड़िया सारे बच्चे का पेट नहीं भर पाएगी और बच्चे भूख से मर जाएंगे। यदि हम उनकी जगह होते तो यह अनुमान लगाते कि कहीं कोई जानवर अंडों को गिरा न दे और मैं उन्हें बचाने का प्रयास करता और उनके लिए दाना पानी ज़मीन पर रख देता। अगला प्रश्न है, माँ के सोते ही केशव और श्यामा दोपहर में बाहर क्यों निकल आए? माँ के पूछने पर भी दोनों में से किसी ने किवाड़ खोलकर दोपहर में बाहर निकलने का कारण क्यों नहीं बताया? तो इसका उत्तर होगा, माँ के सोते ही केशव और श्यामा अंडों की हिफाजत करने दोपहर में बाहर निकल आए। पिटाई के डर से माँ के पूछने पर भी दोनों में से किसी ने बाहर आने का कारण नहीं बताया। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद ने इस कहानी का नाम nadan dost रखा, तुम इसे क्या शीर्षक देना चाहोगे? तो इसका उत्तर होगा, हम इसका दूसरा शीर्षक बच्चों की नादानी या रक्षा में हत्या देना चाहेंगे। अगला प्रश्न है, पाठ पढ़कर मालूम करो कि दोनों चिड़ियाँ वहाँ फिर क्यों नहीं दिखाई दी, वे कहाँ गई होंगी। इस पर अपने दोस्तों के साथ मिलकर बातचीत करो। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं कि चिड़िया के सारे अंडे फूट गए, इसलिए दोनों वहाँ से चली गई और किसी नई जगह पर जाकर दोनों ने अपने नए घोंसले बनाए होंगे। आज हमने बसंत बुक chapter 3 का प्रश्न उत्तर समझा और उसे कंप्लीट किया। तो आज के लिए इतना ही। अगली क्लास में हम चैप्टर 4 समझेंगे।